salman khan की वो फिल्म जिसे देखने के बाद गुस्साए दर्शकों ने तोड़ दी थी थिएटर्स की सीटें, बाद में बनी कल्ट क्लासिक। दोस्तों, सलमान खान की यूं तो कई फिल्में ब्लॉकबस्टर रही हैं, लेकिन एक्टर की एक फिल्म को देखकर दर्शक काफी गुस्से में आ गए थे। यहाँ तक कि दर्शकों ने सिनेमाघरों में सीटें तक तोड़ दी थी। जी हाँ, सलमान खान बॉलीवुड के सुपरस्टार है। भाईजान ने अपने अब तक के करियर में कई ब्लॉकबस्टर फिल्में दी हैं। हालांकि एक्टर ने कई फ्लॉप फिल्में भी दी है, लेकिन सलमान खान की एक ऐसी फिल्म भी थी जिसे क्रिटिक्स से काफी तारीफ मिली थी, लेकिन दर्शकों ने उस फिल्म को सिरे से खारिज कर दिया था। ये फिल्म जब सिनेमाघरों में रिलीज हुई तो दर्शकों ने निराशा में आकर सिनेमाघरों की सीटें तक तोड़ दी थी। हालांकि आज ये फिल्म कल्ट क्लासिक्स में शामिल है। जी हाँ, सलमान खान की ये फिल्म khamoshi the musical थी। ये फिल्म 1996 में रिलीज हुई थी और ये संजय लीला भंसाली निर्देशित पहली फिल्म थी। इस रोमांटिक म्यूजिकल ड्रामा में सलमान खान के अलावा नाना पाटेकर और मनीषा कोइराला ने लीड रोल प्ले किया था। khamoshi को रिलीज हुए 28 साल हो चुके हैं और ये फिल्म अब तक की सबसे बेहतरीन म्यूजिकल ड्रामा में से एक है। रिलीज से पहले फिल्म के गाने चार्ट बस्टर में टॉप पर रहे थे और फिल्म को लेकर जबरदस्त बuzz भी बना हुआ था। हालांकि khamoshi the musical कथित तौर पर पहले शो के बाद ही क्रैश हो गई थी। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक संजय लीला भंसाली अपनी इस फिल्म को देखने और दर्शकों की प्रतिक्रिया देखने के लिए मुंबई के एक थिएटर में गए थे, लेकिन वो ये देखकर शॉक्ड रह गए कि दर्शकों को ये फिल्म बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और जल्द ही गुस्साए दर्शकों ने सिनेमा हॉल की सीटें भी तोड़ दी थी। दोस्तों, बता दें, दर्शकों को khamoshi की रफ्तार बहुत ही धीमी लगी थी। दर्शकों का रिस्पॉन्स जानने के बाद संजय लीला भंसाली ने फैसला किया था कि वो खुद को एक नया रूप देंगे और सिर्फ बेहतरीन फिल्म बनाएंगे। इसके बाद भंसाली की अगली निर्देशित फिल्म हम दिल दे चुके सनम ब्लॉकबस्टर रही थी। khamoshi the musical 9 अगस्त को उन्नीस सौ छियानवे को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। क्रिटिक्स ने फिल्म की काफी सराहना की थी। हालांकि इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन काफी कम था, जिससे कि मेकर्स काफी निराश हो गए थे। इसका बजट था 6 करोड़ रुपए और इस फिल्म ने दुनिया भर में 14 करोड़ की कमाई की थी। तो फिलहाल दोस्तों, इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और तमाम बॉलीवुड गॉसिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।